आप सुन रहे हैं आज का सूविचा शश्मिता सिंग के साथ हेरन की रफतार रखबग 90 किलोमीटर प्रतिगंटा और सेल की रफतार 58 किलोमीटर प्रतिगंटा होती है इसके बाउजूद अक्सर हेरन का सिकार हो जाता है क्योंकि हेरन को लखता है वह सेर से कमजोर है यही खौफ उसे बार-बार पीछे मुड़कर देखने को मजबूर करता है इसलिए आप खुट पर यकीन रखिए और पीछे मुड़कर मत देखिए आप अपने सपने और लक्ष पर अड़िग रहे कोई आपका साथ दे या ना दे खुट पर यकीन रखिए रिस्ति मिभाने के लिए बुद्धी नहीं दिल के सुद्धी होनी चाहिए सत्ति कहो इस पस्ट कहो कहो न सुन्दर जूट चाहे जाए कोई रोट जिस चन महनत और किस्मत का मिलन होता है उसी सुप समय में सफलता का जन्म होता है रूख मारकर दिये को बुझा सकते हैं पर अगर बत्ति को नहीं क्योंकि जो महकता है उसे कौन बुझा सकता है और जो जलता है वा खुट बुझ जाता है अपने सपने को गले लगाईए इस सुमीद के साथ कि आने वाला कर मेरा है अपने अंदर के बच्चे को हमेशा जिन्ता रखिए हद से जादा समझदारी जीवन को बिरंग बना देती है रेज चाहे गाड़ियों की हो या जिन्दगी की जीथते वही लोग हैं जो सही समय पर गेर बदलते हैं सुम दूप तो अतीथी है बारी बारी आएंगे चले जाएंगे यदि हम नहीं आएंगे तो हम अनुबाव कहां से लाएंगे चलो जिंदगी को खुल कर जीने के लिए एक छोटा सा हूसर बनाते हैं रोज कुछ अच्छा याद रखते हैं और कुछ बुरा बन जाते हैं बादलों में छिपा हो फिर भी सूरत सुरजी रहता है रास्ता देखकर भी एक परवत परवत ही रहता है अपनी आभा ना कोई हेर सके अपनी आभा ना कोई हेर सके द्रिड बने वी चाहार इतने की कोई ना पहर सके चुनोतियों की चाहे स्रिंखला बने साहत से सीना हर बात दने